इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि MTV क्या है। अरे जरा रुकिए, आप जो सोच रहे हैं वो नहीं है। इस MTV को समझने के लिए, विकसित करने के लिए बिगनर्स के पेरेंट्स अपने बच्चों को यूएस, यूके, रसिया, इटली आदि भिन्न भिन्न देशों में भेजते हैं। तो वहीं कुछ पेरेंट्स अपने बच्चों को देश के ही भिन्न भिन्न एक्टिंग इंस्टीट्यूट में भेजकर उन्हें उनके अंदर MTV को समझने की कला सिखाते हैं, MTV को जानने की ज्ञान विकसित करवाते हैं, ताकि आगे चलकर वो अपने अभिनय से लोगों को भरपूर मनोरंजन करे देश और विदेशों में। तो वहीं आज भी कुछ एक्टर ऐसे हैं जो देश में ही रहकर MTV को समझा है, जाना है और आज देश और विदेशों में अपने अभिनय से धूम मचा रखे हैं। तो आइए जानते हैं MTV क्या है। इस तीन अक्षर के MTV का फुल फॉर्म है M for mind, T for thought, V for vision, जिसका हिंदी में अर्थ होता है माइंड का बुद्धि, ज्ञान, थॉट का सोच, समझ, विचार, तो वहीं vision का अर्थ होता है दूरदृष्टि, दर्शन, और आप इसे कल्पना भी कह सकते हैं। बाद में इन्हीं तीन शब्दों को समझकर बिगनर एक्टर स्क्रिप्ट से अपने किरदार को समझता है, उसका कल्पना कर पात्र चित्रण करता है, पात्र चित्रण के माध्यम से vision कर उसका अभ्यास करता है, फिर उसके बाद वो अपने किरदार के शानदार अभिनय कर दर्शकों पर अपना प्रभाव छोड़ता है। इन तीन अक्षरों को विस्तार से समझने के लिए आपको एक्टिंग इंस्टीट्यूट तो जाना ही होगा। अगर आप नहीं जा सकते हैं तो घर पर ही आप नृत्य, पुस्तक, उपन्यास तथा भिन्न भिन्न प्रकार के कहानियों को पढ़ें, उनमें किरदार को समझे तथा उसका कल्पना कर उसका vision करें कि वो पात्र कैसे कोई क्रियाकलाप करेगा तथा उस पात्र के पर्सनालिटी क्या होगा आदि को समझे।
इसी तरह से beginners actor अपने अंदर माइंड, थॉट और vision को डेवलप कर पाएगा। अगर डेवलप है तो उसे हमेशा के लिए इसी आधार पर जिंदा रख पाएगा। आप सबको ये प्रोग्राम कैसा लगा कमेंट्स करके बताएं। देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगले वीडियो में जानेंगे कि सही उच्चारण कैसे किया जाता है।